वैसे तो टीवी पर कई रियाल्टी शोज आए लेकिन सबसे ज्यादा जिसने लोगों के दिलों में अपनी जखे बनाई वो है अमिताब बच्चन का कौन बनेगा करोनपती शोग इस शोग ने भारत के लोगों के कई सबने पूरे किये हैं कौन बनेगा करोनपती शोग की सबसे खास बात दिये है यहाँ पर देश के हर तप्के के लोग अपनी प्रतिभा के अनुसार पैसे जीत कर अपनी जिंदगी को समार पाते हैं केबीसी में प्रतियोगिताओं को करूनों रुपय बाटे जाते हैं लेकिन क्या आपने कफी सूचा है कि केबीसी के पास ये पैसा कहां से आता है विजेताओं के सवालों के जवाब देनी पर उन्हीं दिया जाने वाला करूनों रुपया कहां से आता है सोनी टीवी के विजयताओं को बांट दिया जाता है जिस तरह किसी टीवी शो में रोल करने के लिए किसी एक्टर या एक्ट्रेस को फीस दी जाती है ठीक उसी तरह विजयताओं को भी पैसे दिये जाती है विजेताओं में बाड़ी जाने वाली राशी सोनी टीवी को अपने विज्यापनों से प्राप्त होती है इस शो के प्रसारण के दौरान जो विज्यापन चैनल पर दिखाये जाते हैं उनके पैसों से ही KBC शो के विजेताओं को उनकी जीती भी राशी दी जाती है सोनी टीवी जैसे बड़े चानल्स पर प्रति सेकंड के हिसाब से विज्ञापनों की कीमत दो हजार से पांच हजार के बीच में होती है इस तरह सोनी टीवी पर प्रसारित होने वाले सबसे बड़े रियल्टी शो कौन बनेगा करोणपती के विनर्स में पैसा बाटा जाता है टीम इंडिलिंग्स